हेलो फ्रेंड्स, इस वक्त मेरे पास है lava Flip. मैं इसे अनबॉक्स करने वाला हूँ। पहले मैं आपको बता दूँ कि इसे हमारी रिव्यू टीम जो है वो ऑलरेडी एक बार खोल कर देख चुकी है, तो इसलिए आप ये ना सोचें कि मैंने इस बॉक्स की सारी टेप्स वेप्स एकदम से पहले क्यों नहीं उतारी हैं। तो यहाँ पर इस वक्त मैं आपको lava Flip phone आपके सामने यहाँ खोल कर आपको दिखाने वाला हूँ। और ये जो lava Flip phone है इसकी मैं आपको प्रोज़ कॉन्स और इसके सारे फीचर्स एक साथ इसमें बताऊँगा, लेकिन पहले हम देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या ख़ास है। पहले तो वन ईयर रिप्लेसमेंट आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसके साथ साथ यानी कि कोई भी प्रॉब्लम आती है फ़ोन के अंदर तो आपको पूरे एक साल तक पूरा का पूरा फ़ोन जो है वो रिप्लेस करके देंगे। और उसके बाद सबसे बड़ी चीज़ इसके अंदर जो है वो है lava का ये फ़ोन जो है वो military grade certified है। मिलिट्री सर्टिफिकेशन जो है उसमें बहुत सारा टेस्ट होते हैं, बहुत सारे टेस्ट होते हैं और उनमें से कुछ टेस्ट जो हैं अलग-अलग फ़ोन्स उसको अलग-अलग तरीके से पास करते हैं और जब वो पास कर लेते हैं तो उनको military grade certification मिलता है। और इसके अलावा इसमें तीन दिन का बैटरी बैकअप है, नोटिफिकेशन एलईडी लाइट मिलती है आपको, नंबर टॉकर मिलता है और आप अपने फेवरेट्स का जो फ़ोन है, फ़ोन नंबर है उसे आप कॉन्टैक्ट्स को आप अलग से सेव करके रख सकते हैं। तो अब हम इसे एक बार खोल कर देख लेते हैं। मैं आपको एक बार फिर से बता दूं कि पहले ही हमारी रिव्यू टीम इसे खोल कर देख चुकी है। तो अभी हम बॉक्स को खोल कर देखेंगे जो कि बहुत अच्छे तरीके से पैक किया गया था। 360 डिग्री ट्रांसपेरेंट बॉक्स था है ये, जिसके अंदर इसे पैक किया गया है। तो ये इसके साथ फ़ोन है और इस फ़ोन में और क्या-क्या है इस बॉक्स के अंदर हमें मिल रहा है वो हम देख लेते हैं। तो ये एक बैटरी है और बैटरी के साथ ये बैटरी दी गई है, चार्जर है और ये सारी चीज़ें हम देख लेते हैं इसमें। ये इसका चार्जर है, नॉर्मल चार्जर है और ये इसकी बैटरी है। हम इसको बैटरी को इसमें डाल देते हैं। आ, इससे पहले कि मैं कुछ और बताऊं, मैं आपको कुछ चीज़ें इसमें मैं क्लियर कर देना चाहता हूं। और वो ये कि इसके अंदर मेमोरी यानी जो स्टोरेज है वो है बत्तीस एम बी ram है इसके अंदर और बत्तीस एम बी ही इसके अंदर रोम है। आ, यानी कि जो इसकी इनबिल्ट स्टोरेज है वो बत्तीस एम बी है। तो एक मिनट मैं ज़रा इसे खोल कर देख लेता हूँ एक मिनट। तो ये मैं इसमें अभी बैटरी डाल के इसको ऑन कर लूँगा। और इसमें जो स्टोरेज एक्सपेंडेबल है यानी कि आप इसे स्टोरेज को बढ़ा भी सकते हैं, वो है बत्तीस जी बी। आप बत्तीस जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं इसकी स्टोरेज को। और 2.4 इंच Q V G A display है इसका, two zero point zero eight megapixel इसका रियर कैमरा है। मैं इसको एक बार स्विच ऑन कर लेता हूँ और स्विच ऑन करने के बाद okay, so lava proudly Indian. तो फाइनली ये ऑन हो चुका है और इसके ऊपर जो सबसे पहले लिखा हुआ नज़र आता है वो यह है प्राउडली इंडियन लिखा हुआ इसके ऊपर नज़र आता है। और हम इसका मेन्यू ओपन करने से पहले मैं आपको बता दूं इसका जो कैमरा है ये 0.08 मेगापिक्सल कैमरा है इसका। आ, मुझे इसकी जो साउंड है वो अभी जब ऑन हुआ तो मुझे लगा कि इसकी साउंड काफ़ी है। आप यहाँ पर एफएम भी चुन लगा सकते हैं। एफएम जो इसका है आ, सर्चिंग एफएम सर्च कर रहा है। इसका जो एफएम है वो आप बिना हैंडसेट लगाए भी चला सकते हैं। इसके साथ इनबिल्ट एंटीना इसके अंदर है। तो हम इसका मेन्यू एक बार खोल लेते हैं और इसमें चेक कर लेते हैं इसमें क्या क्या है। काफ़ी कुछ है इसके अंदर। 1200 सौ M H lithium ion battery है, तीन दिन का बैटरी बैकअप है इसके अंदर। नोटिफिकेशन लाइट इसकी जो है वो ब्लिंक होती रहती है, यानी कोई नोटिफिकेशन आएगा तो आपकी लाइट इसके अंदर जो है वो ऑटोमेटिकली ब्लिंक होना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा वायरलेस एफएम मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। ऑटो कॉल रिकॉर्डर है, अगर आपका जो किसी का कॉल आता है तो वो ऑटोमेटिकली इसमें रिकॉर्ड हो जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको इसमें बत्तीस जी बी का स्टोरेज कार्ड जो है वो आप इसको यूज़ करेंगे, डालेंगे तभी वो काम करेगा। इसके अलावा इसमें ब्लूटूथ हैंडसेट कनेक्टिविटी है और कॉल कनेक्ट करने और डिस्कनेक्ट करने के लिए आप इसे इसका फ्लिप यूज़ कर सकते हैं। यानी कॉल आएगा किसी का तो आप इसको ऐसे उठाएंगे तो कॉल उठ जाएगा, और आपने कॉल काटना है, बात कर ली, आप फ्लिप बंद करेंगे तो कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगा अपने आप। ये इस तरीके से ये काम करता है और रेड एंड ब्लू कलर में आता है। ये मेरे पास इस वक्त ब्लू कलर है इसका। अब इसके प्रोज़ की बात करूं, यानी इसके गुणों की बात करूं तो इसके अंदर जो है वो सबसे पहले तो एक गुड लुकिंग है। इसकी क्वालिटी वैसे है ये प्लास्टिक है लेकिन पॉलीकार्बोनेट है, लेकिन इसकी क्वालिटी ठीक है। ये इसकी क्वालिटी अच्छी है। अगर मिलिट्री ग्रेड फ़ोन है तो ज़ाहिर है क्वालिटी तो अच्छी होगी ही इसकी। तो ये इसके बाद आ, आ, इसमें रिंगटोन जो है वो मेमोरी कार्ड, अगर आपके इसमें मेमोरी कार्ड डालते हैं उसमें कुछ आपने सॉन्ग वगैरह डाला है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं बतौर रिंगटोन। ये इसमें पुराने वाला जो बड़ा सिम होता है वो लगता है इसमें, सिम वन सिम टू इसमें बड़ा सिम लगेगा। यहाँ पर मेमोरी कार्ड इसका जो है लग सकता है अलग से, यानी दो सिम और एक मेमोरी कार्ड, आप तीनों चीज़ें अलग से इसमें आप यूज़ कर सकते हैं, लगा सकते हैं। ये इसकी बैटरी है जो 1200 सौ एम ए एच की बैटरी है और रिचार्जेबल बैटरी है, लिथियम आयन बैटरी है ये। और ये बैटरी भी made in india है और ये फ़ोन भी made in india है। ऐसा नहीं है कि ये फ़ोन या बैटरी दोनों में से कोई चीज़ जो है वो बाहर से बन के आई है, ये दोनों की दोनों चीज़ें made in india हैं। हाँ हाँ ये चीज़ है कि इसके कुछ कंपोनेंट्स हो सकता है बाहर से मंगवाए गए हों। तो अब बात आती है इसकी नोटिफिकेशन लाइट की, कॉन्स की बात करूंगा मैं तो नोटिफिकेशन ब्लिंक लाइट जो इसकी है वो टर्न ऑफ नहीं होती, बंद नहीं होती है, यानी आप उसको बंद नहीं कर सकते हैं। रात को अगर नोटिफिकेशन आ रहे हैं तो वो लाइट जो है रात को ब्लिंक करती रहेगी। इसके अलावा कैमरा जो है वो इसका ज़्यादा अच्छा नहीं है, कम से कम दो मेगापिक्सल का कैमरा तो इसमें होना ही चाहिए था, ऐसा मेरा मानना है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जो मैं कह रहा हूँ वो बिल्कुल पत्थर की लकीर है। तो इसके अलावा कीमत इसकी है दो हज़ार रुपये इसकी कीमत बताई गई है lava की वेबसाइट पर। और अब अगर आप ऑनलाइन ख़रीदना चाहें इसे तो आपको 1650 से सोलह सौ तिरासी, यानी कि one thousand six hundred eighty three rupees में आपको ये अलग अलग वेबसाइट पे नज़र आएगा। आपको पेटीएम मॉल पे ये 1650 में नज़र आएगा ये फ़ोन, और इसके अलावा आपको सोलह सौ तिरासी रुपये में ये आपको Flipkart और Amazon वेबसाइट पर नज़र आएगा। इसमें अगर सपोर्ट की बात करूँ तो इसके अंदर टू जी सिम सपोर्ट करता है। अगर आप जियो के लिए फ़ोन ख़रीदने की सोच रहे हैं तो ये जियो के वी एल टी या फोर जी को, थ्री जी को सपोर्ट नहीं करता, ये सिर्फ टू जी को सपोर्ट करता है। इसके साथ एक और प्लस पॉइंट ये है कि आप इस फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं किस तरीके से, आप इसके साथ ब्लूटूथ के ज़रिए अपने ब्लूटूथ हैंडसेट को यूज़ कर सकते हैं, हेडफोन को आप चलाकर जो है वो यूज़ कर सकते हैं। प्राइस आपका बता दिया है, प्रॉज एंड कॉन्स आपको मैंने बता दिए हैं, इसकी विशेषताएं मैंने आपको बता दी हैं। made in India है, प्राउडली made in India है, और ये पूरा का पूरा फ़ोन साथ में बैटरी भी इसकी made in India है। मिलिट्री ग्रेड फ़ोन है, यानी कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती, गिर जाए टूट जाए कुछ नहीं होगा इस फ़ोन को, ये चल रहा है अभी। तो इस तरीके से देखा जाए तो इस फ़ोन की उम्र काफ़ी है, इस फ़ोन की उम्र अच्छी है। आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपको ये फ़ोन कैसा लगा आप नीचे कमेंट में बताएं। इस फ़ोन में और क्या होना चाहिए था, इसकी कीमत कितनी होनी चाहिए थी, इसमें क्या कम और क्या ज़्यादा होना चाहिए था, आप हमें नीचे कमेंट में बता सकते हैं। हो सकता है आपकी आवाज़ lava तक पहुंचे और हमारी भी कोशिश होगी कि आपकी आवाज़ lava तक ज़रूर पहुंचे और वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें कि आपकी उन ख्वाहिशों को आप जो चाहते हैं किसी फ़ोन में वो जो है अपने नेक्स्ट प्रोडक्ट में आपके लिए लेकर आएँ। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, और अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो अच्छी बात है। अपने लाइक, कमेंट और शेयर से हमारा हौसला बढ़ाएं और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय।